हाँ जी, तो कैसे हैं आप लोग? चलिए समझते हैं फिज़िक्स का नेक्स्ट टॉपिक जिसका नाम है ग्लास स्लैब से अपवर्तन। यानी कि ग्लास स्लैब समझते हैं कांच, कांच को ही बोलते हैं ग्लास, कांच की सिल्ली को ग्लास स्लैब बोलते हैं। तो यही ग्लास स्लैब को मैं यहाँ पर बना दी हूँ और इससे प्रकाश का अपवर्तन यानी कि इसको प्रकाश लाइट जो है वो पार कैसे करेगी ये ज़रा समझते हैं। देखिए ये आपका तो कांच हो गया और बाहर का क्या हो गया माध्यम, हवा, यानी कि बाहर का माध्यम वायु माध्यम हो गया और ये कांच माध्यम। अब देखिए वायु और कांच, इन दोनों में आप ज़रा बताइए प्रकाश की स्पीड सबसे ज़्यादा किस में होगी, हवा में होगा कि कांच में होगा, ग्लास में होगा? तो ऑब्वियसली बात है कि जो प्रकाश की स्पीड होगी वो हवा में तेज़ होगी, यानी कि हवा कौन सा माध्यम हो गया, विरल माध्यम, जिसमें प्रकाश की स्पीड ज़्यादा, गति ज़्यादा, वो उसको क्या बोलते हैं, विरल माध्यम। और कांच क्या है, कांच में प्रकाश की चाल वायु की अपेक्षा क्या होगा, कम हो जाएगा, स्पीड कम हो जाएगी कांच में, क्योंकि कांच क्या है, एक ठोस है, तो इसको क्या बोलेंगे, सघन माध्यम। ठीक, ये तो आप लोग पढ़ चुके हैं। अब देखिए वायु है, हवा है, तो प्रकाश पूरा स्पीड के साथ आएगी इस तरह, ठीक है, स्पीड आएगी, और जैसे ही ये ग्लास है कांच का, तो यहाँ पर इसका माध्यम चेंज हो जाएगा और इस ग्लास में ये एंटर करेगी। तो सुनिए क्या होगा, पहले तो इस आने वाली किरण को हम लोग क्या बोलते हैं, आने वाली किरण को बोलते हैं आपतित किरण। क्या बोलते हैं, आपतित किरण। और देखिए ये ग्लास स्लैब के इस वाले सतह पर आ रही है, यानी कि ग्लास स्लैब यानी कि कांच की सिल्ली में घुस रही है, एंटर कर रही है, तो इस पर आप एक लंब खींच दीजिए नब्बे डिग्री का लाइन, ठीक। तो देखिए क्या होगा, और ये जिस बिंदु पर आ रही है इसको बोला जाता है आपतन बिंदु, और इसको अभिलंब तो हम लोग बोलते ही हैं, ठीक। तो पूरे स्पीड के साथ लाइट आई हवा में, और आते के साथ जैसे ये कांच में प्रवेश की, एंटर की, तो इस बिंदु को बोल दिया आपतन बिंदु और उस पर अभिलंब खींचती है, ठीक है। अब देखिए कांच नहीं रहता तो प्रकाश इस तरह सीधे जाती, इसका जो रास्ता होता इस तरह होता होता ना, अगर ये कांच की सिल्ली नहीं होती तो। लेकिन हमने माध्यम चेंज कर दिया, यहाँ पर कांच ला कर रख दिया है, तो जब ये प्रकाश जाएगी ना तो क्या से कहाँ से जा रही है, विरल से सघन माध्यम में जा रही है। यानी कि जब भी, भी कोई प्रकाश विरल से सघन माध्यम में जाती है तो वो अभिलंब की ओर झुकते हैं, यानी कि जाने वाली थी इस तरह, लेकिन वो विरल से सघन में आई तो ये अभिलंब की ओर झुक जाएगी और ये इस तरह चली जाएगी, ठीक।
इस तरह चली जाएगी। और ये जाने वाली किरण को क्या बोल देंगे आप लोग? अपवर्तित किरण। क्या बोलेंगे? अपवर्तित किरण, अपवर्तित किरण। ठीक। अब एक चीज़ और ध्यान दीजिए कि यहाँ पर तो अपवर्तन हो गया क्योंकि वायु से वायु से कांच में जा रही थी, वो अपने रास्ते से विचलित हो गई। लेकिन यहाँ पर फिर ध्यान दीजिए, अब यहाँ से फिर कांच से फिर हवा में जा रही है, क्योंकि ये सारा तो हवा है और ये कांच से हवा से कांच में एंटर की, और फिर अब कांच से हवा में से कांच में से हवा से हवा माध्यम में निकलेगी, तो क्या होगा? यहाँ पर भी तो चेंज हो रहा है माध्यम, कांच से हवा में जा रही है, वायु में जा रही है, तो यहाँ पर फिर से आपतन बिंदु होगा और इस आपतन बिंदु पर आप फिर नब्बे डिग्री का लाइन खींचेंगे, यानी कि अभिलंब खींचेंगे। ये खींच दिए आप, ठीक। अब देखिए, क्योंकि ये सघन है और ये बाहर वाला माध्यम क्या है? विरल है, तो जब कोई प्रकाश किरण सघन से विरल में जाती है तो क्या होता है? वो अभिलंब से दूर हटती है। देखिए प्रकाश सीधे जाती, अगर ये कांच रहता तो, ये पूरा कांच रहता तो इस तरह जाती, अपने रास्ते से जाती इस तरह, ठीक। लेकिन हमने क्या कर, ये कांच से हवा में आ रही है, कांच से वायु में जा रही है, तो अभिलंब से दूर हटेगी और अभिलंब से दूर हटकर ये इस तरह चली जाएगी, ठीक, इस तरह चली जाएगी। और इस जाने वाली किरण को क्या बोलेंगे? इस जाने वाली किरण को बोलेंगे Nirgat kiran, Nirgat kiran. पहले आई किरण तो आपतित किरण, अपवर्तन हुआ तो अपवर्तित किरण, फिर दो बार अपवर्तन हुआ यानी कि Nirgat kiran. Nirgat kiran का मतलब दो बार अपवर्तन के बाद निकली हुई किरण, उसको क्या बोलेंगे? Nirgat kiran, सिंपल, ठीक है। अब सुनिए, इस आपतित किरण, ये जो आपतित किरण आई है और इस अभिलंब, इन दोनों के बीच के कोण को क्या बोलते हैं? एंगल आई। कोण I is equal to क्या होता है? आपतन कोण। इसको क्या बोलते हैं? आपतन कोण। और इस अपवर्तित किरण, ये जो अपवर्तित किरण अपवर्तित हुई है और इस अभिलंब, इन दोनों के बीच को कोण को बोलते हैं एंगल are, कोण R, refractive sorry angle of refraction, ये देखिए एंगल are, तो इसको क्या बोलेंगे? अपवर्तन कोण, अपवर्तन कोण हो गया। अब यहाँ पर फिर से तो अपवर्तन हुआ है ना, यहाँ पर फिर से अपवर्तन हुआ है, यानी कि ये Nirgat kiran और ये वाला जो आपका अभिलंब है, इन दोनों के बीच को बोलते हैं एंगल ई। इस एंगल ई को बोला जाता है, क्योंकि ये Nirgat kiran है इसीलिए इस एंगल ई को बोला जाता है निर्गत कोण। क्या बोला जाता है? निर्गत कोण।
ठीक। तो एंगल आई हो गया आपतन कोण, आर हो गया अपवर्तन कोण और एंगल ई क्या हो गया, निर्गत कोण। अब ध्यान दीजिए, यहाँ पर प्रकाश आ रही थी, दो बार अपवर्तन हुआ, हमें Nirgat kiran मिल गया। अब जो ये एंगल ई है ना, एंगल ई जो Nirgat kiran और अभिलंब के बीच बन रहा है, ये एंगल ई ये आपतन कोण के बराबर होता है। Angle E is equal to angle I, कोण ई is equal to कोण आई, ये दोनों बराबर होता है, यानी कि ये वाला कोण और ये वाला कोण हमेशा बराबर होता है। और ये दोनों के बराबर होने के कारण, ये वाला कोण और ये वाला कोण एंगल के बराबर होने के कारण, ये जो आपतित किरण का ये जो रास्ता था, ये जो रास्ता था और ये Nirgat kiran का रास्ता है, ये एक दूसरे के आमने सामने होती है, यानी कि एक दूसरे के समानांतर होती है। तो हम लोग लिख सकते हैं कि आपतित किरण, आपतित किरण समानांतर है, इसको समानांतर बोला जाता है। इस तरह जो होता है ना, उसको समानांतर का सिंबल है ये, ठीक है। समानांतर है किसके, Nirgat kiran के, Nirgat kiran के। ये तो आप लोगों को साफ साफ दिख रहा है, ये है आपतित किरण का रास्ता और इसी के ठीक सामने क्या है, Nirgat kiran, यानी कि आमने सामने है। इसे उसी को बोला जाता है, जो चीज़ आमने सामने रहता है ना उसे समानांतर कहते हैं। मान लीजिए ये एक रोड गया है और एक इसी के सामने एक और रोड गया है, तो ये दोनों रोड एक दूसरे के आमने सामने है, तो इसको क्या बोला जाता है, समानांतर। तो उसी तरह ये जो आपतित किरण है और Nirgat kiran है, ये एक दूसरे के हमेशा समानांतर होती हैं। क्यों? क्योंकि निर्गत कोण है और आप, आप आपतित सॉरी आपतन कोण है, ये दोनों क्या है, एक दूसरे के बराबर हैं ये, इसीलिए आपतित किरण और Nirgat kiran दोनों एक दूसरे के बराबर हैं, एक दूसरे के समानांतर हैं, ठीक है। तो बस इतना ही पढ़ना था ग्लास स्लैब से अपवर्तन के बारे में कि कैसे अपवर्तन होता है। ग्लास स्लैब में दो बार अपवर्तन होता है, ठीक है। तो यहाँ तक अगर आप आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो लीजिए फटाफट। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।